Hello everyone, welcome back to my channel. तो गाइस कैसे हैं आप सब? मैं एक और न्यू रीडिंग के साथ आ गई हूँ और अभी जो टॉपिक है रीडिंग का है, आपके पर्सन अभी आपको लेकर कैसा फील कर रहे हैं, राइट नाउ उनकी फीलिंग्स क्या हैं आपके लिए, ठीक है, दिल से, दिमाग से, मन से कैसा सोच रहे हैं आपके बारे में, सोच भी रहे हैं या नहीं, ठीक है। तो जो भी रीडिंग में आएगा मैं आपको बताऊंगी। तो बिना देर करे स्टार्ट करते हैं और रीडिंग के एंड में आपके पर्सन की तरफ से मैसेजेस भी देख लेंगे, ठीक है, क्या आपको बोलेंगे। स्टार्ट करते हैं बिना देर करे और देखते हैं क्या आता है। जनरल रीडिंग है गाइस, तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट करे, हो सकता है ना करे, so please keep an open mind. Timeless reading है तो कभी भी आप देख सकते हो। और एक बात कहना चाहूँगी मैं, अगर कोई भी आपको मेरे कमेंट सेक्शन में अगर आपको कोई भी नंबर मिल रहा है किसी का भी, गुरु माँ, प्रभु जी, पंडित जी, ठीक है, कोई भी अगर नंबर दे रहा है तो वो मेरा नंबर नहीं है, तो आप अलर्ट हो जाएं क्योंकि मैंने अभी तक अपना नंबर शेयर नहीं किया है, ठीक है। ये मैं कई बार बता चुकी हूँ, बार बार बता रही हूँ क्योंकि आजकल कुछ ज़्यादा ही हो रहा है, लोग नंबर पोस्ट कर रहे हैं वहाँ पर और कह रहे हैं कि आपको मदद करेंगे, ठीक है। तो मेरा नंबर नहीं है, मेरा नंबर समझ के मदद लेना मत, ठीक है। बहुतों के साथ फ्रॉड हो चुका है तो आप बचाएं अपने आप को। चलिए अब रीडिंग पर आते हैं और देखते हैं आपके पर्सन अभी आपको लेकर कैसा फील कर रहे हैं। हम्म, डिस्टॉर्टेड फेमिनिन, ओ लगता है आप कुछ ज़्यादा ही याद कर रहे हो या परेशान हो रहे हो अपने पर्सन के बारे में सोच के, तभी ये एनर्जी आई है डिस्टॉर्टेड फेमिनिन की। Intimacy, okay, commitment, oh my god, divine feminine भी आ गए हैं यहाँ पर और डिवाइन एंड डिस्टॉर्टेड फेमिनिन भी है, ओके, यिंग एंड यांग, इतने ब्यूटीफुल कार्ड्स हैं। ल्यूमिनोसिटी, ओ वाओ, सोलमेट्स, सारे ही स्पिरिचुअल कार्ड्स आ गए हैं यहाँ पर। हम्म गाइस मुझे लग रहा है कि ना आप राइट नाउ आप आ, कभी कंफ्यूज हो रहे हैं, कभी क्लैरिटी मिल रही है, मतलब आपकी एनर्जी अप डाउन हो रही है, ठीक है। आप हाई फ्रीक्वेंसी जोन से लो में आ जाते हैं और फिर हाई में पहुंच जाते हैं। स्टेबिलिटी नहीं है आप, आपकी एनर्जी में, इट मीन्स थोड़ी बैलेंस की कमी है, और जानते हैं ये चीज़ आपके पर्सन को पता लग पा रही है। वाई बिकॉज़ अब देखो ना यहाँ पे yin and yang and soulmate के कार्ड्स आ रहे हैं, तो आपका डिवाइन कनेक्शन है इनके साथ। एक पर्सन ने मुझे कमेंट में कहा था कि आप ज़्यादातर ये क्यों बोलते हो कि डिवाइन ट्विन ट्विन फ्लेम हो, क्योंकि बहुत रेयर ही सोल्स होती हैं ट्विन। बिल्कुल सही कहा उस पर्सन ने, लेकिन क्या यहाँ पर करोड़ों लोग हैं मेरे सब्सक्राइबर्स, ठीक है, और हर कोई नहीं है इस जर्नी में, लेकिन मेरे चैनल पर ज़्यादातर मुझे लगता है कि ट्विन फ्लेम कनेक्शन वाले ही हैं, क्योंकि मेरी रीडिंग में हमेशा आता है, ठीक है। आ, तो मैंने रिप्लाई दिया है इस जवाब, इस क्वेश्चन का आपको। तो यस, मुझे यहाँ पर दिख रहा है यहाँ पे क्लियर कि सोलमेट या फिर आप ट्विन फ्लेम कनेक्शन में हो, एक डिवाइन कनेक्शन में हो, और यहाँ पर जो डिवाइन फेमिनिन है वो हाई फ्रिक्वेंसी जोन से लो में आ जाते हैं, ठीक है। तो आप ना ये चीज़ अगर आप कर रहे हो, हाई से लो में आना, लो से फिर से हाई में जाना, इसका मतलब है कोई ऐसा पैटर्न है जो अभी सॉल्व नहीं हुआ है, कुछ तो है जो अभी आपको हील करना है, कुछ बचा हुआ है आपकी हीलिंग में, तभी आप वहाँ पर स्टेबल नहीं हो पा रहे हो, हाई फ्रिक्वेंसी जोन में आप स्टेबल नहीं हो पा रहे हो, ये प्रॉब्लम आ रही है। तो गाइस थोड़ा सा और अपने आप को इम्प्रूव करने की कोशिश कीजिए और अपने आप को बेटर बनाने की कोशिश कीजिए, क्योंकि ये चीज़ें अगर ऐसे ही होती रही तो फिर वो प्रॉब्लम क्रिएट करेगी, ठीक है। अभी राइट नाउ आपके पर्सन आपके साथ एक डीप कनेक्शन फील कर रहे हैं, बहुत डीप कनेक्शन, ठीक है। और ये जो डीप कनेक्शन है ये आपको भी फील हो रहा है। इवन मुझे नहीं पता आप बात कर रहे हो, आई थिंक आप बात नहीं कर रहे हो, तभी तो आप इस एनर्जी में आ रहे हो। तो यहाँ पर क्या हो रहा है ना कि आपको बहुत ज़्यादा अभी स्ट्रांग होने की ज़रूरत है और ये दिखाने की ज़रूरत है कि आप बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हैं और आपके पर्सन को अच्छी एनर्जी पहुँचे आपसे, ठीक है। आप गुड वाइब्स भेजें उन्हें, क्योंकि आप दोनों बहुत डीपली कनेक्टेड मुझे दिख रहे हैं और ये पर्सन आपको अपना डिवाइन काउंटर पार्ट मानते हैं, इसकी सोल को तो पता है एटलीस्ट, ठीक है। कभी कभी तो आप ऐसा भी करते हो कि ये पर्सन बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन फील करते हैं आपसे और आप जिस तरीके से ग्लो कर रहे हो, वर्क कर रहे हो, तो ये चीज़ आपके पर्सन को बहुत ज़्यादा आपके क्लोज आने के लिए मजबूर करेगी, ठीक है। तो यहाँ पर बिल्कुल आपका डिवाइन कनेक्शन है, सोल कनेक्शन है। मुझे बहुत खुशी हो रही है कार्ड्स देखकर, ये तीनों ही मुझे बता रहे हैं कार्ड्स कि आप डिवाइन काउंटर पार्ट हैं एक दूसरे के। यस गाइस, ये बहुत डीप कनेक्शन है, डिवाइन कनेक्शन है, डिवाइन की ब्लेसिंग्स है आप पर, इस कनेक्शन पर। तो इसीलिए डोंट गिव अप। अगर आपको वेट करना पड़ रहा है तो कर लो वेट, क्योंकि अभी आपके अंदर कुछ ना कुछ इंप्रूवमेंट्स होने बाकी हैं, इसी वजह से ऐसा हो रहा है। अदरवाइज सब कुछ ठीक दिख रहा है मुझे। थोड़ा सा सेपरेट सेपरेशन में हो, सेपरेशन जल्दी ही ख़त्म हो जाएगा। इसमें आप बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हो, तो इसलिए आपकी अवेकनिंग होना, आपकी हीलिंग होना बहुत मैटर करता है। और ये पर्सन मुझे नहीं लगता कहीं जाएंगे। अगर आपको इसके साथ एक deep connection right now separation में भी फील हो रहा है ना, तो डोंट वरी, आपका रिश्ता सेफ़ है, आप सेफ़ हैं बिल्कुल, ठीक है। ये कनेक्शन बिल्कुल सेफ़ है। ज़्यादा इसमें रश करने की या फिर इम्पेशंस होने की ज़रूरत नहीं है। पेशेंस रखिए, डिवाइन सब अच्छा करेंगे। यहाँ से देख लेते हैं क्या आता है आपके लिए। ओ, नाइन ऑफ सोर्ड्स। ये पर्सन पर्सन मुझे परेशान दिख रहे हैं थोड़े। Queen of pentacles, king of pentacles. Clear है, बात नहीं कर रहे हो, एक दूसरे की तरफ देख भी नहीं रहे हो और परेशान भी हो रहे हो। ये दोनों के साथ हो रहा है, दोनों में ईगो है बराबर का, और दोनों एक दूसरे को सोशल मीडिया पर स्टॉक कर रहे हो। You know, बात नहीं करनी, एक दूसरे के लिए रोना भी है और फिर स्टॉक भी करना है, क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। आपके पर्सन ज़्यादा आपको स्टॉक कर रहे हैं आपसे, चाहे आपको पता लग पा रहा है या नहीं, बट ये आपको स्टॉक कर रहे हैं, ये देख रहे हैं आपको, ठीक है, क्या हो रहा है। तो यस गाइस, आपके पर्सन आपको स्टॉक कर रहे हैं और देखो आपसे थोड़े से नाराज भी हैं किसी ना किसी बात को लेकर। I don't know क्या बात है, बट ये सेपरेशन है, कुछ ना कुछ बहाना तो चाहिए ही होगा ना। It's okay okay, सब ठीक हो जाएगा। ये पर्सन प्रिटेंड कर रहे हैं कि ये आप, आप आपको स्टॉक नहीं कर रहे हैं और आपके स्टेटस वगैरह को कुछ भी देख नहीं रहे हैं। ये ऐसा प्रिटेंड कर रहे हैं, इसके मन में तो बात करने का ही है कि आपसे कांटेक्ट कर लें, आपसे बात करें, आपको मैसेज करें, घंटों आपसे बात करें, पर प्रिटेंड क्या कर रहे हैं कि नहीं बात करनी, नहीं ऑनलाइन आना, नहीं आपको मैसेज सेंड करना। बहुत रिग्रेट में दिख रहे हैं मुझे, बट उम्मीद है इसको आगे चलकर चीज़ें ठीक हो जाएंगी, ठीक है। एक्शन लेंगे ये पर्सन आगे, क्लियर है यहाँ पे, ये पर्सन एक्शन लेंगे आगे, बिल्कुल क्लियर दिख रहा है। तो यही फीलिंग्स हैं इसकी अभी आपको लेकर। ये थोड़ा सा परेशान है लेकिन अपने आप को रोक रहे हैं, आपको स्टॉक कर रहे हैं, आपके साथ एक डिवाइन कनेक्शन फील करते हैं और ये पर्सन आपको मैसेज करने के बारे में सोच रहे हैं। It's up to you, आप कितना वेट कर सकते हो उस पर्सन का, ये आप पर है। It's up to you, not the right time, because right time नहीं है अभी। जब आप रेडी होंगे तब राइट टाइम होगा, और जब ये पर्सन रेडी हो जाएंगे तब तक के लिए क्या करना है, कॉम्प्रोमाइज करना है। <laughs> क्या करें, अब जो चीज़ें आ रही हैं वही मैं बताऊंगी आपको। चलिए यहाँ से देख लेती हूँ मैं क्या मैसेज देंगे।
चलिए इनको पढ़ते हैं। I know that you are the one I want to spend my life with. इसको पता है आप ही वो हैं जिसके साथ ये अपनी ज़िंदगी बिताना चाहेंगे। I will propose to you, ये आपको प्रपोज करेंगे। Holding your hands is the most awesome feeling in the world. Hmm. I feel like I abandoned when you, when you and myself, sorry, ab- abandoned when you, sorry guys, मैं इसे गलत पढ़ रही हूँ। I feel like I, uh, abandoned you and myself when we broke up. I want to reconcile. Oh, ठीक है, इसको रिकनसाइल तो करना है आपसे। जब से आप दोनों ने एक दूसरे को छोड़ा या बातें कम कर दी है तभी से इसको रिकन्सिलिएशन करना था, बट सिचुएशन की वजह से ये नहीं कर पाए। I just want to lay on your chest and listen to your heart beat. Wow. Take time to do what's makes you happy. You made me questions a lot about myself. Hmm. I love you. Okay. I want you in my arms. I know I made a mistake. इसे पता है इसने मिस्टेक की है। I am terribly sorry if and I wish that one day you can forgive me. Sorry तो बोलेंगे ये पर्सन जब भी आएंगे ना। I do believe, I do believe fate is the reason for us. इसको किस्मत पे, डेस्टिनी पर बिल्कुल भरोसा है और इसको पता है कि एक दिन सब कुछ ठीक हो जाएगा। पॉजिटिव माइंडसेट है इस पर्सन का और ये आएंगे आपके पास। ये आपको स्टॉक भी कर रहे हैं सोशल मीडिया पर। The energy is gaining momentum. आप काफ़ी एनर्जी गेन करोगे, अच्छा फील होगा आपको और ज़्यादा। लेकिन अभी आप ये सोचिए कि आपको क्या चीज़ रिलीज़ करने की ज़रूरत है, ठीक है। आपको कुछ ना कुछ रिलीज़ करना है। वो आप देखिए आपको क्या रिलीज़ करना है, कौन से डाउट, कौन से, कौन सा फियर अपने अंदर लेकर बैठे हुए हो, और take time to breathe out, थोड़ा रिलैक्स फील करने की कोशिश कीजिए, ठीक है। ये आपको करना है। Otherwise you and your loved one are safe, totally safe, ठीक है। बस नेगेटिविटी को रिलीज करिए, ये आपको काम करना है, ठीक है। इतना कीजिए आप, देन सब कुछ ठीक हो जाएगा। Okay, so guys this is your reading. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मुझे, अ, मेरे चै-, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और आप सभी मेरे वीडियो को लाइक कर लेना। अभी के लिए बस इतना ही गाइज, बाय, टेक केयर।